आज से हम एक नई सीरीज शुरू कर रहे हैं जो कि है Jenkins. तो जैसे कि आपको पता है कि Jenkins जो है अपने आप में एक ऐसा टूल है जो कि अगर कहीं पे भी अगर डेवऑप्स की बात होती है तो सी आई और सी डी टूल जो होते हैं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो चलते हैं आज के एजेंडा के बारे में हम बात करते हैं। तो पहले हम बात करेंगे कि इंट्रोडक्शन कि सी आई सी डी होता क्या है। कहीं पे भी आप डेवऑप्स में जाते हैं तो सी आई सी डी एक ऐसी टर्म है जो बेसिकली हर कहीं पे यूज़ होती है। सेकंड बात करेंगे कौन कौन से अल्टरनेट टूल्स है जो कि अभी मार्केट में यूज़ होते हैं और Jenkins को ही अभी मार्केट क्यों अडॉप्ट कर रहा है। फिर बात करेंगे Jenkins के बारे में। फिर इसका पूरा सेटअप हम देखने वाले हैं कैसे हम हमारे लोकल पे या हमारे क्लाउड इंफ्रास्ट्रक्चर में इसे सेटअप करते हैं ताकि आगे आने वाले जितने भी प्रैक्टिकल्स हैं हम उन पे परफॉर्म कर सकें। तो चलते हैं हम इसके बारे में। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं एस डी एल सी क्या होता है। सो एस डी एल सी क्या होता है? Software development life cycle. जब हम एस डी एल सी की बात करते हैं तो सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट जैसे कि एक लाइफ साइकिल होती है हर एक चीज़ की, तो वैसे ही सॉफ्टवेयर जब हम बनाते हैं तो उसकी भी एक लाइफ साइकिल होती है। इसमें क्या होता है, कोडर जो होते हैं, जो डेवलपर्स होते हैं, वो अपना कोड लिखते हैं, उसको एक एस सी एम टूल में डालते हैं, मतलब कि सोर्स कोड मैनेजमेंट टूल होता है। और एग्जांपल जैसे कि आप बात करें बिट बकेट है, गिटहब है, तो ऐसे बहुत से एस सी एम टूल्स है मार्केट के अंदर अवेलेबल। फिर वो क्या होता है, build टूल के अंदर जाता है, वहीं पे ही उसके टेस्टिंग और फीडबैक लिया जाता है। और जब एक बार पूरा का पूरा build हो जाता है, पूरा का पूरा पैकेज हो जाता है, फिर हम उसे क्या कर देते हैं, डिप्लॉय कर देते हैं। तो ये एक बहुत ही बेसिक डेफिनेशन है एस डी एल सी की। अब चलते हैं आगे, scenario before C I C D. जब C I C D continuous integration और कंटिन्यूअस डिप्लॉयमेंट नहीं आया था तब कैसा सिनेरियो था। और मैं आपको ये इसलिए बता रहा हूँ ताकि जब हम सी आई सी डी के आगे चल के जब बात करेंगे तो आपको पूरी पिक्चर क्लियर रहेगी कि सी आई सी डी आने से क्या क्या इफेक्ट आया है। तो let suppose करते हैं कि हम एक वेबसाइट बना रहे हैं। तो पहले का सिनेरियो कैसा होता था, पहले डेवलपर वन काम करता था। Let suppose करते हैं कि मेरी वेबसाइट के अंदर मुझे फ्रंट एंड, बैक एंड और डेटाबेस का काम करवाना है। तो हमने तीन फुल स्टैक डेवलपर रखे। तो इसमें क्या होता था, पहले डेवलपर वन काम करेगा, फिर वो अपना काम किसको पास करेगा, दूसरे वाले को, फिर दूसरा वाला क्या करेगा, उसको इम्प्लीमेंट करेगा। तो इस वक्त क्या होता था, जब मेरा डेवलपर वन काम कर रहा है तो डेवलपर टू और थ्री क्या है, बिल्कुल वेकेंट पड़े रहते थे। फिर सेकंड जब काम करता है तो वन और थ्री हमारे बिल्कुल खाली पड़े रहते थे, और रेस्पेक्टिवली थ्री के अंदर भी यही होता था। एक बार ये पूरा का पूरा हमारा जैसे कि पूरी की पूरी इन्होंने वेबसाइट बना दिया, फिर वो जाता था टेस्टिंग के लिए। अब let suppose करते हैं वहाँ पे दो टेस्टर है, तो दोनों टेस्टर क्या करते थे, आपस में उसको टेस्टिंग करा कोड को। अब यहाँ पे इशू आता था क्या, जब भी वो टेस्टिंग करते थे, let suppose कि उसके अंदर कोई इशू आया, अब वो इशू आते ही वो क्या देते थे, डेवलपर ग्रुप को जैसे ही देते थे, तो इस टाइम पे क्या इशू आता था कि यह पता नहीं लगा पाते थे कि एरर बेसिकली है कहाँ पे।
और उस एरर को पूरा का पूरा ट्रेस करने के लिए पूरे गो कोड को ही गो थ्रू करना पड़ता था। और इसमें कई बार ये प्रॉब्लम भी आती थी कि डेवलपर टू ने मिस्टेक करी है, डेवलपर थ्री ने करी है, डेवलपर वन ने करी है। तो ये एक कॉमन सिनेरियो था जब सी आई सी डी आया नहीं था। और एक बार ये पूरा पैकेज हो जाता है, उसके बाद माना कि टेस्टिंग भी आपके पास हो गई, फिर क्या होता है वो डिप्लॉय हो जाता है। तो देखते हैं इसमें क्या होता है। पहला तो है लैक ऑफ आइडेंटिटी, कि एरर किसकी है वो आइडेंटिटी हम कर ही नहीं पा रहे, आइडेंटिफाई नहीं कर पा रहे हैं। सेकंड है डिक्रीज इन प्रोडक्टिविटी, तो प्रोडक्टिविटी जो है वो डिक्रीज होती जाती थी। और तीसरा है डिले इन डिप्लॉयमेंट। अगर डिले इन डिप्लॉयमेंट है मतलब क्या है कि आपकी मार्केट वैल्यू कम होती जा रही है, मार्केट में जो आपके जितना जल्दी आपका डिप्लॉयमेंट होना चाहिए वो उस रेट पे नहीं हो पा रहा है। मगर उसके बाद आया हमारे पास सी आई सी डी। सी आई मतलब होता है कंटिन्यूस इंटीग्रेशन, सी डी का मतलब होता है कंटिन्यूस डिप्लॉयमेंट या डिलीवरी। तो यहाँ पे इन सिचुएशन में काम क्या होता है, तीनों के तीनों डेवलपर जो है वो पैरेलली वर्क करते हैं, उनको एक सेंट्रल रिपोजिटरी दे दी जाती है, जैसे कि गिटहब के बारे में हमने बात करा। उसके बाद क्या होता है, टेस्टर जो होता है, टेस्टर भी पैरेलली वर्क करता है, किसके साथ, डेवलपर के साथ। ऐसा नहीं कि डेवलपर पहले लिखेगा फिर टेस्टिंग होगी। टेस्टिंग के लिए वो अपने टेस्ट केसेस पहले से ही बना के रखते हैं और इसको Jenkins या कोई भी सी आई टूल के साथ इंटीग्रेट कर देते हैं। आगे चल के हम देखेंगे डिफरेंट डिफरेंट टूल्स होते हैं टेस्टिंग के लिए भी। और उसके बाद ये क्या होता है, वन क्लिक के अंदर हम डिप्लॉय कर सकते हैं। तो ये होता है basic scenario after C I C D आने के बाद क्या क्या इफेक्ट है। अब बात कर लेते हैं benefits of C I C D. पहला तो है इम्प्रूव कोड क्वालिटी। तो कोड की जो क्वालिटी है वो इम्प्रूव कर सकते हैं हम कैसे, कि जब हम इसे सेंट्रल रिपोजिटरी के अंदर डालेंगे तो वहाँ पे एक डिफरेंट डिफरेंट हम चेक अवेलेबल करवा सकते हैं। डिफरेंट डिफरेंट इंटीग्रेशन टूल हम वहाँ पे यूज कर सकते हैं जिससे हमारा कोड जो है क्लीन और क्लियर दिखे। सेकंड जो है फास्टर टाइम टू मार्केट, जैसे ही आपका प्रोडक्ट जल्द से जल्द बनता है उतना ही जल्दी आप उसे मार्केट में उतार सकते हैं। तीसरा है एनहांस कोलैबोरेशन। सो पहले क्या होता था, पहली एक टीम काम कर रही है, फिर दूसरी कर रही है, फिर तीसरी कर रही है। मगर इन सिचुएशन में क्या होता है अब कि डिफरेंट डिफरेंट टीम्स तो है मगर वो एक ही टाइम पे काम करती है। इंक्रीज प्रोडक्टिविटी, डेफिनेट सी बात है, अगर आपकी पाइपलाइन बहुत स्ट्रांग है तो वो क्या होने वाला है, आपकी प्रोडक्टिविटी को इंक्रीज करने वाला है। फिर है higher reliability and stability, right, stability तो ये प्रोवाइड करता ही करता है। और बात करते हैं कॉस्ट एफिशिएंसी, क्योंकि पहले हमने क्या देखा कि ऐसी सिचुएशन के अंदर क्या होती थी, कॉस्ट जो है बहुत से ज़्यादा जाती थी। क्यों? क्योंकि हर कोई बंदा जो है अपना एफिशिएंटली वर्क नहीं कर पाता था। जब वन काम कर रहा है तो टू रेस्ट पे, टू जब काम कर रहा है तो वन और थ्री रेस्ट पे, तो ऐसे ही करके हम कॉस्ट एफिशिएंसी यहाँ पे बढ़ा सकते हैं। और उसके बाद है कस्टमर सेटिस्फेक्शन। अगर आपका डिप्लॉयमेंट डिलीवरी जो है वो टाइम पे हो रही है तो आपका यहाँ पे क्या होने वाला है, कस्टमर जो है वो भी सेटिस्फाई रहता है। अब बात कर लेते हैं अल्टरनेट टूल्स कौन कौन से है मार्केट में। तो पहला तो है गिटलैब सी आई सी डी। तो गिटलैब भी मोस्टली यूज होता है और हमने हमारे यहाँ पे एक वीडियो भी बना रखी है जिसके अंदर हमने पूरी सिनेरियो की बात करी है गिटलैब के अंदर कैसे काम होता है। सेकंड है CircleCI, फिर है ट्रेविस सी आई, उसके बाद है बैम्बू और एज्योर डेवऑप्स, जो कि आजकल मोस्ट पॉपुलरली जो यूज़ हो रहा है वो Jenkins यूज़ हो रहा है, और उसी के साथ ही एज्योर डेवऑप्स। जो लोग एज्योर के अंदर काम कर रहे हैं वो मोस्टली एज्योर डेवऑप्स पे भी आजकल काम करते हैं। अब चलते हैं, और इसके अलावा भी मार्केट में अलग अलग टूल्स है, तो जैसे ही नया टूल्स आता है तो हम यहाँ पे अपडेटेड वीडियो इसमें लेके आ जाएंगे। अब चलते हैं Jenkins. तो बात करते हैं Jenkins होता क्या है। हमने ये तो समझ लिया कि Jenkins जो होता है एक C I C D tool होता है, मगर C I C D tool होता क्या है? तो Jenkins जो है एक open source C I C D tool है, राइट। It automates. तो C I C D tool क्या होता है, ये ऑटोमेट करते हैं आपके बिल्डिंग को। बिल्डिंग मतलब कि कोई भी एक सॉफ्टवेयर बन रहा है तो उसको बनाने में आपकी हेल्प करता है, उसकी टेस्टिंग में और उसके डिप्लॉइंग में। जो कि ये तीन जो मैंने एस डी एल सी की बात करी थी, उस एस डी एल सी में भी हमने ये तीन चीज़ों पे ही बात करी थी। पहला तो है डेवलपर का, सेकंड है टेस्टिंग और तीसरा है डिप्लॉयमेंट। तो इससे ये पूरे सिनेरियो से क्या होता है, आपका जो सॉफ्टवेयर डिलीवर का जो मेथड है वो एफिशिएंट हो जाता है और रिलायबल हो जाता है। अब बात करते हैं Jenkins की। Jenkins ही मोस्टली क्यों यूज़ होता है आजकल के मार्केट में। तो जब भी हम Jenkins की बात करेंगे तो यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, कोड जो है, कोड बेस, हम जैसे मैं चाहता हूँ कि मेरे पास दो कंप्यूटर है, एक तो है जावा इंस्टॉल है जिसमें, दूसरा है पाइथन। तो मैं चाहता हूँ कि मेरा ये जो कोड है वो किस पे चले, जावा के वाले पे। तो हम सिंपल क्या करते हैं, लेबल लगा सकते हैं इन पे, तो कि मेरा जावा वाला जो भी कोड है वो जावा पे ही चले, पाइथन वाला पाइथन के अंदर चले। फिर सेकंड है ग्रुपिंग कर सकते हैं आप, डेव की अलग, टेस्ट की अलग, ऐसे डिफरेंट डिफरेंट तरीके की हम ग्रुपिंग कर सकते हैं। और लेबल्स जो यूज़ होता है वाइडली यूज़ होता है यहाँ पे, एजेंट्स का यहाँ पे वाइडली यूज़ होता है जब हम ये ग्रुपिंग करते हैं। तीसरा है प्लगइन इंटीग्रेशन। तो प्लगइन की जब भी हम बात करेंगे यहाँ पे गिट, मेवन, डॉकर, क्यूबरनेटिस के साथ साथ यहाँ पे नाइनटीन हंड्रेड प्लस यहाँ पे प्लगइन्स के मेथड अवेलेबल है। ये जो है Jenkins plugin की वेबसाइट है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं discover the nineteen hundred plus community contributed Jenkins plugin to support building, deploying and automating any project. तो यहाँ पे nineteen hundred plus integration tool है, इसके लिए आजकल वाइडली यूज्ड हो रहा है इंडस्ट्री के अंदर Jenkins. करने वाले हैं एनवायरनमेंट सेटअप की। तो आप एनवायरनमेंट कहाँ कहाँ सेटअप कर सकते हैं, पहला तो है आपका लोकल कंप्यूटर, उसमें आप सेटअप कर सकते हैं। सेकंड है क्लाउड। क्लाउड आप कोई भी ले लीजिए, आप मेथड वही सेम रहने वाला है, क्योंकि अभी तो हम एनवायरनमेंट क्रिएट कर रहे हैं, उसके ऊपर Jenkins के सारे काम करेंगे। थर्ड है थर्ड पार्टी टूल्स, जैसे कि लोकल स्टैक हो गया, उसमें भी आप ये कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं प्री रिक्विसाइट। हम जो लैब को सेटअप करने जा रहे हैं वो करने वाले हैं ए डब्ल्यू एस के ऊपर। तो इसके लिए आपके पास ए डब्ल्यू एस का एक अकाउंट होना ज़रूरी है। और अगर आपको नहीं पता कि कैसे क्रिएट करते हैं तो हमने यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में मैं आपको लिंक भी दे दूँगा, वहाँ से आप देख सकते हैं कि कैसे आप अपना free tier A W S account create कर सकते हैं। और अगर आपके पास आप नहीं चाहते कि आपका डेबिट कार्ड आप दें या क्रेडिट कार्ड दे, तो वो मेथड भी मैंने इसमें बता रखा है।
अब करते हैं हम अब करते हैं हम यहाँ पे एनवायरनमेंट सेटअप। एनवायरनमेंट सेटअप करने के लिए सबसे पहले आपको आ जाना है अपने ई सी टू डैशबोर्ड में, फिर चलना है यहाँ पे इंस्टांसेस में। यहाँ पे आपको सीधे आके करना है लॉन्च इंस्टांस, और यहाँ पे हम इधर Jenkins मास्टर नाम से मैं इधर एक यहाँ पे ई सी टू इंस्टेंस का नाम लिख देता हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पे फ्री टीयर एलिजिबल वाला ही लेना है। यहाँ पे मैं Linux to A M I ले रहा हूँ। और चलते हैं नीचे, यहाँ पे आप की पेयर कुछ भी सेलेक्ट कर सकते हैं, अगर आप चाहे तो नई की पेयर भी बना सकते हैं, मगर मैं अभी के लिए पहले वाला ही यूज़ कर लेता हूँ। और इसको अलाउ अलाउ कर लेते हैं और लॉन्च कर लेते हैं हम हमारे इंस्टांस को। और जो भी इंस्टॉलेशन मेथड है ये Jenkins की खुद की डॉक्यूमेंटेशन है, वहाँ पे आप देख सकते हैं कि कैसे हम हमारे Jenkins को इंस्टॉल कर सकते हैं लाइनक्स के ऊपर। तो आपको सिंपली गूगल पे लिखना है कि install Jenkins on A W S E C two instance, तो आपको ये फिर डॉक्यूमेंट दिख जाएगा और इसी को ही हम यहाँ पे फॉलो करने वाले हैं। तो चलते हैं हम हमारे इंस्टांस के ऊपर। तो Jenkins मास्टर नाम से हमने इंस्टांस बनाया था जो कि अभी पेंडिंग स्टेट में है। एक बार ये अप एंड रनिंग में आता है, उसके बाद हम देखते हैं इसको कैसे सेटअप करना है। सीधे चलते हैं आप कनेक्ट के ऊपर। यहाँ से आपको अपने Jenkins को कनेक्ट कर लेना, ई सी टू को कनेक्ट कर लेना और इसके ऊपर हम करने वाले हैं इंस्टॉल। अब कभी भी हम Jenkins को इंस्टॉल करते हैं तो सबसे पहले हमें क्या करना पड़ता है, सूडो एस यू, मतलब एज आपको रूट यूज़र बन के ही काम करना पड़ता है हमें। और यहाँ पे कभी भी Jenkins के लिए एक डिपेंडेंसी जो होती है वो होती है यहाँ पे जावा की। तो जावा को हम यहाँ पे इंस्टॉल कर लेते हैं, install Java eleven J D K, open J D K आपको यहाँ पे चाहिए होगा। हाइफन वाई कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ये बोल रहा है हमें नथिंग टू do, okay ये एरर है। तो आप देख सकते हैं कि इसने हमें यहाँ पे ये कमांड भी दे दी है। तो इसे आपको यहाँ से कॉपी कर लेना है और यहाँ पे हम इसे पेस्ट कर लेते हैं और करते हैं हाइफन वाई लगा के इसे इंस्टॉल। तो आप देख सकते हैं ये अभी मेरा इंस्टॉलेशन चालू हो चुका है। एक बार हमारा ये जे डी के इंस्टॉल हो जाएगा, उसके बाद हम करेंगे हमारे Jenkins पे स्विच और Jenkins को कैसे इंस्टॉल करना है वो देख लेंगे। कि यहाँ पे मेरा जो ओपन जे डी के है वो इंस्टॉल हो चुका है ना, Jenkins को इंस्टॉल करना तो उसके लिए चलते हैं वही कमांड जो कि यहाँ पे हमें गिवन है हम उसे यूज़ करने वाले हैं। तो इसको आपको कॉपी कर लेना है और यहाँ पे इसे पेस्ट कर लेते हैं। और एक बार ये भी होने के बाद आपको फिर से अपग्रेड कर लेना है इसे। और एक बार अपग्रेड होने के बाद आपको यहाँ पे क्या कर लेना है, इंस्टॉल जावा। वैसे तो जावा हमने यहाँ पे इंस्टॉल कर लिया है, तो आपको आपको सीधे Jenkins को इंस्टॉल करना है।
तो देख सकते हैं ये मेरा Jenkins जो है इंस्टॉल होना शुरू हो गया है। तो जैसे ही ये इंस्टॉल होता है फिर हम करेंगे इसे स्टार्ट। तो देख सकते देख सकते हैं आप मेरा यहाँ पे Jenkins install हो चुका है। अब चलते हैं यहाँ पे कमांड। तो सिस्टम सी टी एल, ये मतलब कि अगर आपका जो ई सी टू है वो रिस्टार्ट भी हो जाए तो भी मेरा ये चलता रहे, राइट। उसके लिए अब इसके बाद हमें स्टार्ट कर लेनी है हमारे Jenkins की सर्विस को। तो यहाँ पे मेरा जो Jenkins है यहाँ से स्टार्ट हो जाएगा। मगर इससे पहले हमें क्या करना है, सबसे पहले चलना है सिक्योरिटी ग्रुप के अंदर। और ये काम हम क्यों कर रहे हैं सिक्योरिटी ग्रुप, क्योंकि हमें क्या करना है यहाँ पे पोर्ट को इनेबल करना है। तो पोर्ट इनेबल करने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, ऐड रूल पे चलते हैं और मेरा Jenkins जो है वो एटी एटी पोर्ट पे चलता है और एनीवेयर I P V four कर लेते हैं और इसे सेव रूल पे क्लिक कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे स्टार्ट Jenkins। तो ये Jenkins चलने में थोड़ा टाइम लेगा। तो चलते हैं फिर से हम हमारे ई सी टू पे। और अब आपको क्या करना है, यहाँ से इसको सेलेक्ट कर लेना है हमारे ई सी टू इंस्टांस को। यहाँ पे चलना है पब्लिक I P पे और एक बार ये पब्लिक I P open हो जाए तो हम इस पर पोर्ट डाल के चेक कर लेंगे कि ये मेरा चालू है या नहीं। तो यहाँ से हम देख लेते हैं एटी एटी डाल के। तो आप देख सकते हैं ये मेरा Jenkins जो है अभी भी क्या हो रहा है, गेटिंग रेडी, राइट। तो आप यहाँ देख सकते हैं ये मेरा Jenkins यहाँ से स्टार्ट हो गया। तो यहाँ पे अब आएगा सीधे साइन इन करने के लिए। अब यहाँ पे ये एडमिनिस्ट्रेटिव पासवर्ड मांगेगा, तो एडमिनिस्ट्रेटिव पासवर्ड के लिए आपको कुछ नहीं करना, सीधे इस पाथ को आप कॉपी कीजिए, चलिए अपने ई सी टू इंस्टांस पे यहाँ पे कैट कमांड लगाइए और इसे पेस्ट कर दीजिए। तो पेस्ट करने के बाद आपको यहाँ पे पासवर्ड दिख जाएगा। इसी को ही आप कॉपी कीजिए, यहाँ पे चलिए और इसे पेस्ट कर लीजिए और कंटिन्यू कीजिए। तो ये था आज के वीडियो के लिए। यहाँ पे हमने देखा कैसे हम इस पूरे Jenkins को सेटअप करते हैं और इंस्टॉल सजेस्टेड प्लगइन्स पे क्लिक करके आप इनको इंस्टॉल भी कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। तो आज का जो एजेंडा था वो हम पूरा कर चुके हैं। पहला जो है introduction to C I C D, alternate tools कौन कौन से होते हैं मार्केट में, वो उसकी हमने बातें करी। उसके बाद हमने देखा कि Jenkins किस लिए यूज़ होता है और वाइडली क्यों यूज़ हो रहा है अभी मार्केट में, और पूरा सेटअप वो हमने आज इस वीडियो में कंप्लीट किया। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे पाइपलाइंस क्या होती है, डिफरेंट डिफरेंट टूल्स को लेके हम इंटीग्रेट करेंगे Jenkins के अंदर। And thanks for watching.